टिकेट जारी कर दिये हैं सरोधनी नगर से राज राजेश्वर सिंग को टिकेट दिया गया यानि स्वाती सिंग का टिकेट कार्ट दिया गया है राज्य मंत्री थी स्वतंत्र प्रभार बड़ी जिम्मेदारी थी वर्तमान सरकार में लेकिन इनका टिकट काट दिया गया अपना टिकट नहीं बचा पाई है ब्रजेश पाठक लखनोग कैंट से प्रत्यासी होंगे इनकी सीट बदल दी गई है लखनोग कैंट से ब्रजेश पाठक वर्तमान में मंत्री हैं कानून मंत्री इनकी सीट बदल दी गई है लखनोग पूर्व से वर्तमान में मंत्री है अचुतोष टंडन इनकी पूरानी सीट से ही केंडिडेट बनाय गया लखनो मद्द से रजनीश गुप्ता को टिकट दिया गया है पश्चिम से अंजनीश रवास्तो भारती जनता पार्टी के अधिकारिक प्रत्यासी होंगे बीकेटी से योगेश शुकला को प्रत्यासी बना गया है मोहलाल गन से अमरेश कुमार्द उचाहर से अमरपाल मौरे जहानाबाद से राजेंद्र पटेल को टिकट दिया गया है भगवंत नगर हिरदयनान दिक्षित यहां से शुनाव लड़े थे पिछली बार वो विधान सभा के अध्यक्ष थे पच्चतर के पार होने के विज़ा से हो सकता है कि उनका भी टिकट क सूची जारी किये और अब तक ओवराल 403 विधान सभा सीट में से 311 सीटों पर अपने कैंडिडेट का ऐलान कर दिया गया है आज 17 सीटों पर देखे चित्रकूर से चंद्रिका प्रसाद उपाद्या है यह पीडवलूडी राज्यमंत्री है वर्तमान सरकार में इन्हें बर आजेंद पटेल को उचाहर हाई प्रोफाइल सीट यहां से अमरपाल मौरे को दाउखेला है भारती जंता पार्टी ने मोहलाल गंसे जो कि सुरक्षित सीट है यहां से अमरेश कुमार लखनू कैंट से मद्द से विधायक थे मंत्री हैं उरतमान में इन्हें लखनू कैंट से टिकट दिया गया है लखनू मद्द से रजनीश गुप्ता चुनाव लड़ेंगे और इसके साथ पूर्व से आशुतोस टंडन चुनाव लड़ेंगे अभिशेक पंडे इस वक्त हमारे साथ फोन लाइन पर है अभिशेक नौ की नवो विधान सभा सीटों पर ऐलान कर दिया गया है दिल्चस्प बात यह रही कि स्वाती सिंग्ग का टिकट काट दिया गया और कानून मंत्री की सीट बदल दी गई यह जो नए कुछ कैंडिट है इनके बारे में बताई राज राजश्वर सिंग को भी तो टिकट दे दिया गया सरुजी निगर से यह योगे श की लखनाव कैंट को लेकर के हमेशा चर्चा बनी हुए थी क्या कि रहे किसके हिस्से में जाएगी यहां से किसको चुनाव लड़ाए जाएगा तो लखनाव कैंट भेजे गया हैं मौजूदा योगी मंत्री मंदल के मंत्री हैं ब्रजेश पाठक बहुत एक्टिव रहते ह लखनाव कैंट उनको भेज दिया गया है लखनाव कैंट माना या था कि बहुत परंपर परंपरागत सीठ बातियंता पार्टी की और वहां से पीजेपी को आसान जीत होती है लेकिन जो सबसे चौकाने वाली बास है आप देखे कि सरोजणी नगर में जो मौजूदा मंत्र से स्वाते सिंग उस सीट को लेकर के भी बहुत मारा मारी मची हुई थी और फिलाल स्वाते सिंग केवरेट बंसरी का टिकट कटा गया है और राजेश्वर सिंग जो कि दो दिन पहले तक लीटी के अधिकारी थे उन्होंने वियारस से आया है दोखी लडाई में तीसरे को गया तो यह एक चौकाने वाला नाम है राजेश्वर तिंग को सरोजनी नगर का टिकट थमा दिया गया है लखनौ पश्चिम की सीट खाली थी काफी दिनों से क्योंकि को रोना में ही सुरेश श्रवासों जो की विधायक से उनका निदन हो गया था तो वहां से अंजनी श् इसा ही बना करके रखा गया है लखनौ फूर जो कि सबसे कीक वाक मानी जाती सबसे आसान स्टीट मानी जाती बारतिंदा पार्टी के लिए एक बरने से आशुतों स्टेंडन के ही खाते में हो गई है लखनौ मत में प्रजेश पाटक अगर हटे हैं तो उनकी जिए रजनीच गुत्ता सामया हैं कई लोगों के दावे खारिज हुए हैं मोहनलाल गंज, अमरेश कुमार है इसकी नम आप जी देखे की खगवत नगर जैसे कि आप बता गी रहते कि इस बार किरदाया दिक्स प्रेस दीए गया है आश्टों शुक्ला उनकी जगाए हैं में भी जो मुझना फिरायक पे उनका टिकट काट करके योगिस शुक्ला को मौका दिया गया है तो ये लखनो की जो नो सीथे ती जो इतने लंबे से चर्टा में थी सीन तारिक नामांतन का आखरी दिन है कल का एक दिन वश्टा से परसों का और ऐसे में देर राप ये सीथ जारी की गई बहुत मंथन किया गया इसके पीछे क्योंकि बहुत से लड़ाई छगड़े से सरोजिन अगर को ले करके कैट को ले करके लखनों फश्रिम को ले करके लेकिन आ अजत्वा पहलाकमान ने अपना फैसला सुना दिया है है इसके रियक्शन क्या होंगी वो देर कर रहे थे लखनों मध्य जो की वर्तमान में कानून मंत्री की सीट है और यह बहुत ही पॉश एरिया माना जाता है हज्रत गंज वगरा सब इसी में आता है यहां से रजनीश कुप्ता को टिकट दिया गया है लखनों केंट पिछली बार भी आसान नहीं था महस पांच हजार वोटों की माजिन से विजएश पाटक जीते थे वो तब बीजेश पी की लहर हुआ करती थी उसमें जब सभी सीटों पर अच्छी जीत हासिल हो रहे थी और इस बार भी आद देखें लखनों मंत्री जो है बह नहीं होगी लेकिन उनको लखनों केंट भीजा गया है रजीश गुपता को लखनों मद्ध की जिम्मेवारी दी गई है और फिर मैं बता रहा हूं लखनों मद्ध एक बार फिर से टफ होगा क्योंकि बिजेश पाटक अगर होते तो उन्होंने काम जो किया हो सकता उसका फा और आज आपके यहां भी भगवंत नगर सीट का ऐलान किया गया है यहां से आशुतो शुकला को टिकट दिया गया है हिदर आरदिक्षित की जगाव पर नौ की सभी 6 में से 5 सीटों पर प्रत्यासी पहले ही गोसित किये जा चुके थे भगवंत नगर विदान सभा सीट पर उनके स्थान पर जो बीजेपी के नेता है जमीनी कारी करता है आस्तो शुकला उन्हें टिकट दिया गया है और बड़ी चीजी है कि आज आस्तो शुकला ने एक नामांकन का से दाखिल किया था और आस्तो शुकला के टिकट होने से माना जा रहा है कि छेतर में बीजेपी को मजबूती मिलेगी चुकि काफी समय से आस्तों सुकला चेतर में बीजेपी के लिए काम कर रहे थे लोगों के भी मजूद थे बहुत शुक्रिया इस पूरी जानकारी के लिए आज इनोंने अपना नामांकन भी कर दिया ऐसा हमारे संवाज बता रहे हैं और उसके बाद सीट का ऐलान हुआ है तो कुल मिला के सत्रह बिधानसवा सीटों पर ऐलान कर दिया गया है आज भारती यंता पटी कितर और अभिशेक लगातार हमारे साथ राजनीति गुड़ा गणित के बारे में बता रहे हैं कि क्या हुआ कैसे हुआ कुछ नए केंडिडेट पर दाओ के ला गया अभिशेक दो लोगों की दावेदारी थी सरोजनी नगर में पती पतनी मिल गया एक नए नवेले नेता को जो अभी वियरस लेकर आए है जहां बिलकुल दो की लड़ाई में कोई तीसरा ले गया सरोजनी नगर विधानसभा के सीट और बहुत लंबे समय से हम लग यह रेपोर्ट कर रहे थे कि सरोजनी नगर को लेकर किये मंतरी स्वातिय सिंग भी लगी हुई है उनके हस्बेंड जो की भार्तियंदा पार्टी में उपाध्यक्ष के पदपर हैं वो भी लगातार क्लेम कर रहे थे उस सीट को उनसे हमारी बात भी हो रहे थी वो कह रहे थे कि वो प्रयास कर रहे हैं कि वहां से उनको मौका मिले लेकिन ले गया कोई तीसरा है वो भी राजेश्वर सिंग ले गए जो दो दिन पहले तक वीजेपी के मेंबर भी नहीं हुआ करते थे उनको अचानिक से उन्होंने वी आरेस लिया और उसके बाद आज ही उनको टिकट ठमा दिया गया सरोजनी नेगर विधान सवा सीट की जो की बहुत जादा चर्चा में थी पती पत्मे के आप सीखी इच्थान में तो ऐसे में ना स्वाते सिंग को मौका मिला और नहीं दैशकर सिंग को ये टिकट हास लगा है राजेशोर सिंग को अब वो बीजेपी के अधिकरत परत्याशी हैं सरोजनी नेगर विधान सवा सीट से और स्वाते सिंग और दैशकर सिंग को उनके लिए मैनस करनी पड़े अब यह देखने वाली बात है कि स्वाते सिंग और दैश अंकर सिंग का रियक्शन इसके क्या आते हैं स्वाते सिंग के बारे में कहा जा रहा है कि वो पुरी दमखम लगाया था उन्होंने बीटे तीन महीनों से क्योंकि उनको इस बात का अंदेशा था कि वो सिंग पर कई लोग क्लेम कर रहे हैं कई लोग चुनाओ लगना चाहते हैं बहुत महनत भी कर रहे थी लेकिन यह बात भी सही है इसको कहने में कोई गुरेज नहीं है कि बीटे पांस साल में वो तमाम ऐसे कारेकरताओं को उन्होंने नाराज किया बहुत चर्चाओं में रही बहुत से उनके विवाव सामने आए उस शेतर में यह तमाम कारेकरताओं नहीं आरोब लगाया कि वो मिलती नहीं है बात नहीं करती है कहीं न कहीं ये तमाम इसे बातें थी जो फिट नहीं हो रहे थी और इसलिए पार्टी अलाकमान ने महाँ पर एक नए प्रत्याशिक होता रहा है राजश्वर सिंग को और माना जा रहा है कि अब उनको साबित करना होगा और दयाशंकर सिंग हूँ या सौते सिंग हूँ इन मामला इतना लंबा की चाहा है और आज देर रात में टिकट को शित करना पड़ा है चलिए या लेकिन कुछ लोगों का टिकट सुरक्षित भी रहा है अब इशेक अगर देखिए तो कोशल कि सोर की पतनी जहां से लड़ती थी वहीं से टिकट दिया गया और साथी साथ ये क कुछ कारण समझ में आए कि ब्रिजेश पाठक की सीट को बदला कि हो या आप हाला की बता चुके है कि पिछली बार जो मार्जिन था वो पांच ही हजार था देखिए लगनू मन्दे को लेकर कि जैसा मैंने का कि बहुत आसान कभी इससे पहले भी नहीं रहा है विक्तक वहां पे हमेशा बनी रही हुए एक ऐसी सीट है उसके परिसीमन को आप देखिए मन्दाताओं के और कास्ट वाइज इक्योशन को भी देखिए तो बहुत ज़ सकती थी बीजेटी का जो इंटर्नल सर्वे था इसके लागा जो थार्ड पार्टी आॉडिट कराए गया था उसमें बात सामने आये थी कई सीटों पर इबात सामने आये थी जो मुश्किल हो सकती थी उसमें लखनू मन्द भी रखा गया था और इसलिए विजेश पाठक को मारा मारी मची हुई थी खरीता भोगना जोशी हो मौझूदा विजेश पाठक को क्योंकि उन्होंने काम किया था इसका इनाम खाया सकता है उनको तिया गया है और एक बार फिर से बाकी नेताओं को तरकिनार करते वे उन पर भरूसर जयता है पाठी आला कमान में बिल्कुल और इसके साथ ही चित्रकूट से जो वहां के विधायक थे और मंतरी एपी डेबलूडी उनको भी परकरार रखा गया है जी है बिल्कुल चंदीका प्रशाद को भी एक बर दुबारा मौका दिया गया है और पार्टी के पुराने नेता है वरिश नेता है और बह दिखते हुए आप इस बात को जरूर मानिये कि पार्टी ने जो सर्वे कराया था उसका भी बहुत कुछ इंपुट इन सब विधान सभा में जो टिकट बांटे गये हैं उसका असा दिखाई दे रहा है बिलकुल यानी काफी बदलाओं भी किये गये है और साथी साथ भारती जन्ता पार्टी ने आज 17 सीटों पर प्रत्यासियों का एलान किया है ओवराल 311 कैंडिडेटों का एलान कर दिया है भारती जन्ता पार्टी की तरफ से आज लखनों की सारी यानि सभी 9 विधान सभा स सीटों पर ऐलान किया गया है जिसके बारे में अभिशेक आपको लगाता अपडेट दे रहें कि क्या बदला हुआ क्यों बदला हुआ और किस वज़ा से सीटे बदली के उसके बारे मी बता रहे हैं लेकिन नीरज बोरा आशुतोस टंडन जया देवी इन सारी लोगों की जो म पर होंगे नीरेज बोरा चर्चाओं में थे वह दूसरी दल से आयोए निता थे लेकिन उन्होंने काम जो किया और जो पार्टी ने रिपोर्ट तैयार की उसके अधार पर उनको दुबारा लखनौ उतरी सीट दी गई है साथी साथ जया देवी जो कि केंदरी मंत्री कोशल किशोर की पत्नी है उनको मौका दिया गया है लखनौ पूर्वी सबसे आसान सीट मानी आती केक वाक जिसको कायता है कि लखनौ पूर्वी से किसी को भी खड़ा कर दो तो पीजेपी वहां से जीत सकती है वहाँ पर आशुतो श्टंडन दुबारा से उनको मौका गया है तो पार्टी के अंदर और तिकत पैदा हो सकती थी बिल्कुल बिल्कुल अमिशेक हमारे साथ अमित पूरी जी है भारती अंता पार्टी के प्रवक्ता है इस वक्त हमारे साथ